सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी कॉल जो है ऑटोमेटिक कट हो जाती है और आपको लिखा आता है call ended, अगर automatic call ended की problem आपके साथ आ रही है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, आप किसी को कॉल करते हैं तो यहाँ पर call ended लिखा आता है बार बार। अगर इस problem से आप परेशान हैं तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला है इसका सोल्यूशन, जिससे आपकी problem सॉल्व हो जाएगी, इसलिए आप कॉल पर कर पाएंगे किसी को भी। आपकी कॉल लगती नहीं है, सिर्फ call ended दिखा देता है। तो आपको करना क्या है मैं पूरे डिटेल में बताऊंगा, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि अगर उनको ये problem आ रही है उनकी problem भी सॉल्व हो जाए। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। मोबाइल सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको वोल्टी जो है अपना ऑन करना होगा। सो गाइज़ यहाँ पर आपको वोल्टी लिखा मिलेगा, आपको वोल्टी अपना अनेबल कर लेना है, जैसे कि इस यहाँ पर इन सेटिंग्स में नहीं है, कुछ मोबाइल्स में आपको मिल जाएगा। तो वोल्टी लिखा मिले तो उसको अनेबल कर लीजिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको आना है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप में, इस पर क्लिक करिए। प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप जो भी आपका सिम हो, L T E four G हो तो एल टी ई पर क्लिक करिए, फाइव जी हो तो प्रेफर फाइव जी कर लीजिए। तो यहाँ पर एल टी ई भी रखेंगे तो भी कोई problem नहीं होगी। तो यहाँ पर थ्री जी या टू जी में मत रहने दीजिएगा। तो यहाँ पर उसके बाद जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मोबाइल नेटवर्क या फिर access point name. Access point name पर आ जाना है आपको। एक्सेस पॉइंट नेम में आने के बाद आपको यहाँ पर आ, आ, नीचे देखने को मिलेगा रीसेट का ऑप्शन। आपको यहाँ पर रीसेट पर क्लिक करना है और अपनी जो एपीएन सेटिंग है उसको रीसेट कर लेना है। देख सकते हैं reset default APN setting completed. अब यहाँ पर जो आपकी सेटिंग आई है इस पर क्लिक करिए। ये आपकी एपीएन सेटिंग जो है फिर से सेलेक्ट कर लिया आपने, रीसेट हो चुकी है। अगर इससे रिलेटेड problem होगी तो यह वही सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर फिर मोबाइल नेटवर्क है आपका, मोबाइल नेटवर्क में आपका जो ऑटोमेटिकली है उसको मैनुअली आप सेलेक्ट करके देख सकते हैं। इसको यहाँ से बंद करिएगा, नेक्स्ट पर क्लिक करिएगा, ओके कर दीजिएगा। जो आपके नेटवर्क्स वगैरह हैं वो फिर यहाँ पर आपको मैनुअली यहाँ पर ऐड करने पड़ेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर सर्चिंग हो रही है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। जैसे ही सर्च हो जाएंगे यहाँ पर हम जो है फिर से इसको कर लेंगे। सो गाइस जब आप नेटवर्क्स को सिलेक्ट करेंगे, देख सकते हैं सर्च करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके नेटवर्क्स निकल कर आएंगे। यहाँ पर अगर मेरे पास जियो की सिम है तो जियो पर मैं सेलेक्ट कर दूंगा। अगर आपके पास airtel फोर जी है तो four G, three G SIM है तो थ्री जी। यहाँ पर जियो की सिम है फोर जी, इस पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। रजिस्टर्ड और नेटवर्क, नेटवर्क रजिस्टर्ड हो चुका है। अगर मोबाइल नेटवर्क से रिलेटेड problem होगी तो वो भी यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। तो ये काम आपको करके देख लेना है। एक बात का ध्यान रखिएगा, मोबाइल नेटवर्क में जब आप आएंगे तो आप देखिएगा आपका ऑटोमेटिक सेलेक्ट है या मैनुअली आपने किया हुआ है, जो भी हो उसका अपोजिट आपको कर देना है। तो गाइज़ बस यही कुछ आपको काम करने होंगे और आपकी call ended की जो problem है वो सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज़ बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.